हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, अभी अक्टूबर का महीना चल रहा है और काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है नोबेल प्राइज़। तो देखिए, सब लोगों ने हमने, मैंने भी खुद अपनी वीडियो डाली है, इसमें 2021 के जितने भी नोबेल प्राइज़ विनर्स हैं, मैंने उन सब के बारे में कौन है और उनको क्यों दिया गया है सब डिटेल में बताया है। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो नोबेल प्राइज़ से जुड़े हुए हर साल पूछे जाते हैं। नोबेल प्राइज़ के बारे में जितना क्वेश्चंस कोई भी एग्जाम हो, मैं नहीं मानता कि मिनिमम एक क्वेश्चन और मैक्सिमम दो से तीन क्वेश्चंस भी एग्जाम में आते हैं। तो मुझे लगा कि इस पे मुझे वीडियो बनानी चाहिए। देखिए, 1901 जब से ये नोबेल प्राइज़ शुरू हुए और 2021, तो मान के चलिए टोटल 120 साल हो चुके हैं। इस 120 साल के इतिहास में कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी यूनिक चीज़ें हुई हैं नोबेल के इतिहास में जो हम सभी को जानना बहुत ज़रूरी है और एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए, हम एक एक क्वेश्चंस स्टेप बाय स्टेप, कुछ लास्ट में क्वेश्चंस भी हैं और 2021 के जो अवार्ड विनर्स हैं, लॉरेट्स हैं, उनका भी नाम मैंने इसमें डाला है। तो पहले उसका कुछ बैकग्राउंड जानते हैं और ऐसे कौन-कौन से यूनिक क्वेश्चंस हैं जो हर बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, उन पे हम सब पे चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको ऐसी ही वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, हम शुरू करते हैं। Nobel prize was first conferred in 1901। Nobel prize जो है सबसे पहले, देखिए 1901 से शुरुआत हुई थी। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो ये बनता है इसकी शुरुआत कब से हुई। तो देखिए, नोबेल प्राइज़ की शुरुआत सबसे पहले 1901 से शुरुआत की गई थी। किस आधार पे? According to the सल sir Alfred Nobel's will of 1895। देखिए, अल्फ्रेड नोबेल जिनके नाम पे प्राइज़ दिया जाता है, उनकी एक विल थी, वसीयत थी अट्ठारह सौ पचानवे, उसके आधार पे इसका प्राइज़ का जो है शुरुआत की गई थी। अब अल्फ्रेड नोबेल कौन थे? देखिए, नाम हम सबको पता है, वो actually Swedish scientist, engineer and industrialist थे, most famously known for the invention of dynamite. तो देखिए, सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि हु इन्वेंटेड डायनामाइट। तो देखिए, डायनामाइट की खोज जो है अल्फ्रेड नोबेल ने की थी। अब हम उससे आगे आते हैं। अब ये अवार्ड जो है अक्टूबर के फर्स्ट या सेकंड वीक में मोस्ट प्रोबेबली घोषित किए जाते हैं, ठीक है, एवरी ईयर, और दिए जाते हैं 10 दिसंबर को। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि ये एग्जा अवार्ड्स जो हैं फिजिकली कब दिए जाते हैं। तो देखिए, 10 दिसंबर को ये अवार्ड दिए जाते हैं। अब 10 दिसंबर को क्यों दिए जाते हैं? क्योंकि जो अल्फ्रेड नोबेल थे उनकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी 10 दिसंबर 1896 में, तो इसलिए 10 दिसंबर का दिन ये इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब ये जो अवार्ड है ये ईयरली दिए जाते हैं, तो ये आपको यहाँ से क्वेश्चन मिल गया कि कब दिए जाते हैं, इनका टाइम पीरियड क्या है, ईयरली है। किस किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, तो देखिए जब इनकी शुरुआत की गई थी तो यहाँ पर पांच जो क्षेत्र हैं, फील्ड हैं, उनको चुना गया था। तो उस पांच फील्ड में बात करेंगे हम physics, chemistry, literature, peace and fifth है फिजियोलॉजी और मेडिसिन। और लास्ट में अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में शुरू हुआ था। तो देखिए इसका क्या इतिहास है मैं आपको बताऊंगा अभी, जस्ट थोड़ा सा वेट रखिए। तो जो अगर पूछे कि जब नोबेल प्राइज शुरू हुए थे तो कितने क्षेत्र में दिया जाता था, तो फाइव क्षेत्र में दिया जाता था। अब all the Nobel prizes are given at Stockholm, Sweden. देखिए जितने भी नोबेल प्राइज हैं ये स्वीडन की कैपिटल है स्टॉकहोम, वहाँ पर दिए जाते हैं, except the Nobel peace prize. तो देखिए सबका आपको याद रहेगा, जो नोबेल पीस प्राइज है इसका आपको दिमाग में अलग से बैठा लेना है। तो नोबेल पीस प्राइज जो है ये नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो, वहाँ पे दिया जाता है। तो समझ में आया एक क्वेश्चन ये बना आपका, यानी सबको जो दिया जाता है स्टॉकहोम में दिया जाता है, लेकिन स्पेशल है नोबेल पीस प्राइज। तो इसके बारे में काफ़ी पूरा बार पूछा जाता है कि नोबेल पीस प्राइज कहाँ पे दिए जाते हैं। तो नॉर्मली सब जो स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, ये स्पेशल है तो इसलिए इसको ज़्यादा बार पूछा जाता है। The Nobel prize in physiology और medicine field is awarded by Karolinska Institute, while in physics, chemistry, economics the prize is awarded by Royal Swedish Academy of Science. तो ये आपको जस्ट जानना चाहिए, इतना इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं बनता, बट आपको पता होना चाहिए। तो नोबेल पीस प्राइज, फिर देखिए ये पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, अवार्डेड बाई, जैसे मैंने बताया कि नॉर्वे द्वारा दिया जाता है, तो सीधी सी बात है नॉर्वेन नोबेल कमेटी द्वारा। In literature the Swedish Academy grants the Nobel Prize, while the Sveriges Riksbank Prize is given in the field of economic science. तो देखिए जिसको हम अर्थशास्त्र का नोबेल बोलते हैं, एक्चुअली वो है ये award Sveriges Riksbank prize in economic science, तो उसको हम अर्थशास्त्र का नोबेल बोलते हैं। और देखिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारा भारत रत्न जो है एक साथ मैक्सिमम तीन लोगों को दिया जा सकता है, ऐसे ही नोबेल प्राइज भी जो है मैक्सिमम तीन लोग शेयर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यंगेस्ट रेसिपिएंट कौन है, यानी सबसे कम उम्र के वो इंसान जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है। तो देखिए आपने नाम सुना होगा मलाला यूसुफजई फ्रॉम पाकिस्तान, उनको 2014 का शांति में नोबेल प्राइज़ दिया गया था एट the age of 17, और वो यंगेस्ट थी। और उनके साथ जो भारत के थे उनको भी अवार्ड दिया गया था, आप उनका नाम कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
ओल्डेस्ट रेसिपिएंट, देखिए जो ओल्डेस्ट हैं वो कौन थे? देखिए 2019 में जो केमिस्ट्री का अवार्ड दिया गया था वो दिया गया था जॉन बी गुडएनफ, वो 97 ईयर्स के थे और वो ओल्डेस्ट थे यहाँ पर। अब देखिए एक पॉइंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी वो क्वेश्चन पूछता है कि महात्मा गांधी को नोबेल प्राइज़ दिया गया है या नहीं दिया गया है। तो देखिए महात्मा गांधी को नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया है, हालांकि वो नॉमिनेट हुए थे 5 बार, 1937, 38, 39 एंड आज़ादी के बाद भी बात करें तो 47 और 48 में, बट उनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला था पीस के क्षेत्र में। In 2006 secretary of Nobel committee said, तो ये क्वेश्चन कभी पूछा जा सकता है कि the greatest omission in over 106 years Nobel history is undoubtedly that Mister Gandhi never received Nobel prize. 106 साल, क्योंकि जब ये बात है 2006 की तो उस टाइम 106 साल हुए थे, तो बोला 106 साल के नोबेल की हिस्ट्री में जो ग्रेटेस्ट ओमिशन है जिनको नहीं मिला वो है महात्मा गांधी। देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे कई बार, और अभी जो बच्चे upppcs का एग्जाम देने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबली ये क्वेश्चन आ सकता है। एल्बर्ट आइंस्टीन सबने नाम सुना होगा। देखिए उनको नोबेल प्राइज़ किस फील्ड में दिया गया है ये आपको पता होना चाहिए। Albert Einstein never won a Nobel prize for the theory of relativity, क्योंकि इनका सबसे फेमस जो सिद्धांत रहा है या थ्योरी रही है वो थी सापेक्षता का सिद्धांत, यानी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। बट उनको इस फील्ड में, इस क्षेत्र में, यानी इस वाले जो थ्योरी है उसके लिए नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना। ये क्वेश्चंस कई बार आता है और क्योंकि सबसे ज़्यादा इनकी जो बेस्ट थ्योरी है, सबसे ज़्यादा फेमस थ्योरी है वो यही थी, तो लोग इसी पर टिक कर देते हैं। तो देखिए इसके ऊपर इनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला है, ये आप लिख लीजिए कहीं भी। It was only through long political jockeying within the Nobel committee that he won the prize at all. Instead he when he was given that 1921 prize in physics in 1922 after a long bout of internal Nobel hand wringing, he received it primarily for his explanation of the photoelectric effect. देखिए तो जब पूछा जाए तो आइंस्टीन को जो अवार्ड मिला था वो मिला था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए। तो ये क्वेश्चंस हो सकता है पीसीएस 2021 के एग्जाम में आपको देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे आपको याद रहेगा इनको कब मिला था, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए, which introduced photons to the researchers. Extraordinary enough that he came up with both his relative theory and the photoelectric effect in the same year 1905. The Nobel Prize in Physiology or Medicine in 1962. देखिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक के साथ में म्यूरिस विल्किंस को दो उन्नीस सौ बासठ का फिजियोलॉजी और मेडिसिन में अवार्ड दिया गया था double helix structure of DNA के लिए। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है कि डबल हेलिक्स ऑफ डीएनए का जो है वो किस किस की थ्योरी थी, किसको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। तो वाटसन, क्रिक और उसके बाद विल्किंस, तो ये नाम आपको याद होने चाहिए। हम बात करते हैं Nobel prize in economics. देखिए, तो जैसा मैंने आपको बताया, formerly known as Sveriges Riksbank award, तो ये क्वेश्चन इसी नाम से भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि बताइए who received the Sveriges Riksbank award in 1969, कुछ भी पूछ लेगा आपसे, या इन 2021, तो आपको उसी आधार पे आंसर देना है। तो इसका मतलब है नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स। जैसा मैंने आपको बताया, इसकी शुरुआत 1969 से की गई थी, यानी जब 1901 में नोबेल प्राइज़ की शुरुआत की गई थी उसमें इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में कोई अवार्ड नहीं था, प्राइमरीली पांच ही अवार्ड हुआ करते थे। तो उन्नीस सौ उनहत्तर से ये क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है हर एग्जाम में, ये नाम और किस साल ये शुरू हुआ था, तो 1969। अब देखिए कुछ उन लोगों के बारे में जानते हैं जिन्होंने ये अवार्ड दो बार जीता, यानी कुछ लोग ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने नोबेल प्राइज़ दो बार जीता है। उसमें अगर क्वेश्चन आता है only female to win Nobel prize twice, तो देखिए वो हैं मैरी क्यूरी। जो मैरी क्यूरी हैं उनको 1903 में फिजिक्स में और 1911 में केमिस्ट्री में ये अवार्ड दिया गया था। तो is the only woman who has been honoured twice, तो वो एक मात्र महिला हैं यहाँ पर। उसके बाद देखिए लीनस पॉलिंग, यानी टोटल चार लोग हैं, उनको केमिस्ट्री में दिया गया है 1954 और पीस के क्षेत्र में दिया गया है 1962। जॉन बार्डिन फिजिक्स में दिया गया दो बार 1956 1972। फ्रेडरिक सेंगी उनको केमिस्ट्री में मिला है उन्नीस सौ अट्ठावन उन्नीस सौ अस्सी। तो देखिए ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। Two organisations have received the peace prize multiple times. जो टू ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको ये अवार्ड कितनी बार मिला है वो देखिए। तो एक तो है international committee of red cross, उसको जो ये अवार्ड है तीन बार मिला है, 1917, 1944 एंड 1963। तो ये आपको याद होना चाहिए। और U N H C R, United Nations High Commissioner for Refugees, उनको ये अवार्ड दो बार मिला है, उन्नीस सौ चौवन एंड उन्नीस सौ इक्यासी में। चलिए अब ये अवार्ड क्या में क्या प्राइज मिलता है? एक गोल्ड मेडल मिलता है, एक डिप्लोमा होता है and a monetary award of ten million SEK. Swedish krona जो होते हैं वो टेन मिलियंस, यानी अगर हम डॉलर में बात करें तो 1.14 मिलियन यूएस डॉलर यहाँ पर आप मान के चल सकते हैं इसको। अब है किन दो लोगों को ये अवार्ड पोस्ट यानी मरने के बाद मरणोपरांत दिया गया है। तो देखिए 1961 में एरिक एलेक्स कार्लफेल्ट में और 1961 में जो पीस प्राइज दिया गया था वो यूएन सेक्रेटरी जनरल थे डाग हैमरस्कोल्ड, तो इनको दिया गया था। तो आप ये दो नाम याद रख सकते हैं। 1974 से मरणोपरांत ये अवार्ड बंद कर दिया गया है। तो ये क्वेश्चन बाई नेम हो आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जब कभी आईएएस वगैरह के एग्जाम होते हैं तो उसमें पूछते हैं it never gives award to the post martial, तो उसमें आप लिख सकते हैं, वहाँ पे ये कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो जस्ट आपको पता होना चाहिए कि ये मरणोपरांत 1974 से बंद हो गया, पहले दिया जाता था। इसमें आपको किसी का नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए हम बात करते हैं, क्योंकि इंडिया की हम हैं तो हमें इंडिया के बारे में पता होना चाहिए कि इंडिया के कितने लोगों को नोबेल प्राइज़ दिया जा चुका है। तो देखिए अगर सबसे पहले बात करें तो इंडिया के जो सबसे पहले नोबेल प्राइज़ विजेता थे, या मैं कहूँ पहले एशियन भी ये, इंडियन के साथ साथ पहले एशियन भी ये थे, पहले नॉन यूरोपियन भी ये थे जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। यानी इससे पहले जितने भी थे 12 साल तक वो क्या है, या तो यूरोप या उस उधर कंट्रीज़ के होते थे, एशिया में या नॉन यूरोप में नहीं दिया जाता था ये अवार्ड। तो 1913 में पहली बार भारत में रविंद्रनाथ टैगोर जी को ये अवार्ड दिया गया था। He received it when India was still a colony of Britain. और देखिए आप सबको पता है गीतांजलि लिखी थी उन्होंने, तो गीतांजलि उनकी लिटरेचर जो थी वो एक कलेक्शन ऑफ पोएम्स था। Was the reason he won the Nobel Prize in literature. Tagore was a poet, artist, author and thinker. देखिए उनके बारे में कुछ जान लेना जरूरी है यहाँ पर। He was given the knighthood from Britain to honour his work. He compose the national anthem of India Jana Gana Mana. He also compose the national anthem of Bangladesh Amar Sonar Bangla. तो ये आपको पहले थे रविंद्रनाथ टैगोर। अब देखिए जो सेकंड थे भारत में उनको मिला था 1930 में, यानी 17 साल बाद, और वो थे सी वी रमन। उनको फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था, चंद्रशेखर वेंकट रमन 1930 में फिजिक्स में मिला था उनको, in the scattering of light, प्रकाश के प्रकीर्णन के लिए। और आपने पढ़ा होगा रमन इफेक्ट या रमन प्रकीर्णन के बारे में, उन्हीं के नाम पे इस इफेक्ट का नाम रमन इफेक्ट या रमन स्कैटरिंग है। और इनको फील्ड के, साइंस के फील्ड में अगर मैं बात करें तो पहले एशियन थे जिनको ये अवार्ड दिया गया था, first Asian to be awarded the Nobel Prize in the field of science. The day of the discovery, जिस दिन ये इन्होंने खोज की थी वो दिन था 28 फरवरी। तो देखिए 28 फरवरी को भारत में नेशनल साइंस डे मनाया जाता है, यानी भारत का नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
और ये किसके नाम पे मनाया जाता है? सी वी रमन। चलिए, थर्ड थे मिस्टर हरगोविंद खुराना, 1968, ये थे overseas citizen of India. He won the Nobel Prize in medicine for his distinguished research on genetics. तो देखिए, आप इनका नाम ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया में लिख सकते हैं। फोर्थ नंबर पे बात करता हूं तो मैं मदर टेरेसा, उनको शांति के क्षेत्र में अवार्ड दिया गया था 1979। वो बेसिकली कहाँ थी, ये क्वेश्चन बन सकता है। तो she was born in Serbia. वो उन्नीस की साल, उन्नीस साल में भारत में आ गई थी और उन्होंने पूरी लाइफ यहाँ पे यहाँ की गरीबी को अपलिफ्ट करने में लगा दिया। She trained and taught in Darjeeling. In 1948 she started working through the organisation Missionaries of Charity. ये आपको नाम याद रखना है। Her strive to end poverty won the Nobel Prize in 1979। Number 5 पे हम बात करते हैं सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। ये भी ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया हैं और इनको फिजिक्स के क्षेत्र में दिया गया था। और एक सबसे खास बात यह है, जो सी वी रमन थे जिनको फिजिक्स में भारत की तरफ से दिया गया था, ये उनके भतीजे थे। तो his uncle was C V Raman. तो Chandrasekhar was an astrophysicist. His work involved the structure and evolution of stars. He has a scientific construct named after him. आप सब लोगों ने सुना होगा चंद्रशेखर लिमिट। तो जो अंतरिक्ष में चंद्रशेखर लिमिट की बात करते हैं वो इन्हीं के नाम पर है। देखिए, भारत में जो पहली बार इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में अवार्ड आया वो था अमर्त्य सेन के नाम से 1998। तो ये क्वेश्चंस कई बार पूछा जाता है। अमर्त्य सेन बेसिकली कोलकाता में बॉर्न हुए थे, उनको इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला था और उनकी जो थ्योरी थी वो थी वेलफेयर इकोनॉमिक्स। तो किस फील्ड में मिला था? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के फील्ड में। He now spend his life between US, UK and India. उनकी एक बुक है जो काफ़ी फेमस है और कई बार पूछी गई है एग्जाम में, द आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन, तो अमर्त्य सेन ने लिखी है। सातवें नंबर पे अगर मैं बात करूं तो वेंकट रमन रामकृष्णन, इनको 2009 में केमिस्ट्री के क्षेत्र में दिया गया था और ये भी ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडियन थे। रामकृष्णन वाज तमिलनाडु में बोर्न हुए थे, उनको भा-, पद्म विभूषण भी दिया गया था। His work includes distinguished contribution in RNA structural ribosome. और देखिए अभी जो लेटेस्ट मैं बात करूं, उनको 2014 में जो मैंने बात की थी आपसे स्टार्टिंग में कि आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो देखिए मलाला यूसुफजई के साथ 2014 में शांति प्राइज पुरस्कार जो मिला था वो भारत के कैलाश सत्यार्थी को भी मिला था। भारत में एक संस्था है बचपन बचाओ आंदोलन, एनजीओ है, जिनके फाउंडर के नाम पे ही इनको आप मान सकते हैं। वो चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट एंड बच्चों के राइट्स के लिए लड़ाई करते हैं, बचपन बचाओ आंदोलन। तो Satyarthi a child right activist has the date liberty liberated nearly 1 lakh children from child labour. वो लगभग अभी तक चाइल्ड लेबर से एक लाख बच्चों को आज़ाद करा चुके हैं, child labour, trafficking and slavery. जैसा मैंने आपको बताया, उन्होंने शेयर किया था ये अवार्ड मलाला यूसुफजई के लिए 2014 में। और देखिए भारत की तरफ से जो नाइन्थ नाम है वो है, ये भी ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया थे, इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में अभिजीत बनर्जी, 2019 में उनको ये अवार्ड दिया गया था। ये mostly born and educated mostly in India, he shares it with Esther Duflo and Michael Kremer. Total तीन लोगों को ये अवार्ड दिया गया था, उसमें से एक थे अभिजीत बनर्जी। उनकी जो थ्योरी थी वो थी एलिवेटिंग ग्लोबल पॉवर्टी, यानी ग्लोबल पॉवर्टी को समाप्त करना। He presently lives and works in United States. देखिए देयर वर टू पीपल, ये और नाम आप जस्ट एक बार होने चाहिए, who were born in India and have received the Nobel Prize. Number one है रुडयार्ड किपलिंग, वो मुंबई में पैदा हुए थे 1865 में। He was the author of the book the Jungle Book, आपने नाम सुना होगा जंगल बुक, तो इसके राइटर्स कई बार पूछे जाते हैं। तो जंगल बुक के राइटर का नाम था Rudyard Kipling. He was the first English language writer to win the Nobel Prize in literature. दूसरे थे रोनाल्ड रोस, वो अल्मोड़ा में पैदा हुए थे ब्रिटिश इंडिया में, एंड नोबेल प्राइज मिला था उनको medicine for his distinguished work in malaria. Malaria के क्षेत्र में उनको काम करने के लिए क्या मिला था, नोबेल प्राइज मिला था। ये दो ऐसे थे जो भारत में जन्मे थे लेकिन बाहर के थे और इनको आज़ादी से पहले यहाँ पर जो थे अवार्ड ये दिया गया था। अब देखिए ये question, which of the following famous physicist has not received a Nobel Prize, इनमें से किसको नोबेल प्राइज नहीं मिला? तो देखिए आपने नाम सुना होगा, अभी कुछ दिन पहले उनकी मृत्यु हुई थी, स्टीफन हॉकिंग, जिनको आधुनिक भारत का आइंस्ट, आधुनिक दुनिया का आइंस्टीन कहा जाता है। देखिए उनको नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया है। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि 1901 में जो पहला प्राइज़ हुआ था नोबेल प्राइज़, वो किसको मिला था? तो देखिए सबसे पहले जो थे फिजिक्स के क्षेत्र में एक्स रेज की खोज करने के लिए विलियम रोंजन को दिया गया था। बाकी केमिस्ट्री के क्षेत्र में आप देख सकते हैं जैकब हेनरिक्स वानटॉफ को मिला था। फिजिक्स मेडिसिन में एमिल एडोल्फ बोरिंग को, लिटरेचर में प्रूडोम एंड पीस के क्षेत्र में हेनरी ड्यूरेंट एंड फ्रेडरिक पासी को ये अवार्ड मिला। सबसे इंपॉर्टेंट है फिजिक्स के क्षेत्र में विलियम रोंजन, जिनको एक्स किरणों की खोज करने के लिए ये अवार्ड दिया गया था। जैसे डबल है उसकी मैंने बात की हेलिक्स स्ट्रक्चर की, तो देखिए वाटसन क्रिक ऑन विल्किंस उन्नीस सौ बासठ में फिजियोलॉजी और मेडिसिन के लिए। अब हम बात करते हैं, जस्ट मैंने ये नाम लिखे हैं, जस्ट इसके बारे में जो डिटेल्ड वीडियो है ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, जिसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप इनका नाम देख लीजिए। फिजियोलॉजी और मेडिसिन के क्षेत्र में 2021 का award David Julius and Ardem Patapoutian. उसके बाद फिजिक्स में श्यूकोरो मनाबे, Klaus Hasselmann and Giorgio Parisi. Chemistry Benjamin List and David MacMillan. Literature में तंजानिया के राइटर हैं अब्दुल रज्जाक गुरना। पीस में मारिया रेजा, ओनली फीमेल जिनको ये अवार्ड 2021 में दिया गया है, Maria Ressa from Philippines and Dmitry Muratov from Russia, दोनों जर्नलिस्ट हैं। और इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में तीनों अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, वैज्ञानिक साइंटिस्ट हैं, एक तरह से मान सकते हैं economic scientist, David Card, Joseph Angrist and Guido W Imbens. तो टोटल ये है जो आपको ज़रूर जानना चाहिए नोबेल फील्ड के क्षेत्र में, नोबेल अवार्ड्स के बारे में। मैंने कोशिश की है कि इन 20 मिनट के आसपास में मैं आपको सारी चीज़ें बता पाऊँ, ए टू जेड जो पूरी हिस्ट्री है नोबेल प्राइज़ की, कहाँ से शुरू हुए, भारत के क्षेत्र के बारे में भी, एशिया के बारे में भी, और 2021 तक के सारे अवार्ड्स, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने कोशिश की है इसमें संग्रहित करने की। अगर ये मेरे प्रयास आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर आपको चीज़ पसंद आए तो। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।